कि अस्सलाम alaykum viewers आज हम classics की geography start करेंगे जिएघ्रापी में से जितने भी में सेट्मि सेरेक्ट करके compile कर लिए हैist कि हो हम चार या फांच लिक्चर में Diskuss करेंगे तो लिट स Radman out now in so नमबर वी मेटियोज आप्शन नमबर सी गिलेक्सी तो इसका सही जवाब है गिलेक्सी आसल में कांस्टिलेशन अगरुप अपस्टार जो है उसको कांस्टिलेशन कहा जाता है लेकिन जब हम यूज कांस्टिलेशन आपस्टार की बात करते है तो इसको गिलेक्सी कहा जाता ह तो इसका सही जवाब है आप्शन नमबर C गिलिक्सी मिलियन आप स्टार्स आप्शन नमबर यह है B बिलियन है C ट्रिलियन है तो इसका सही जवाब है B बिलियन आप स्टार हर गिलिक्सी जो है वो बिलियन आप स्टार्स पर मस्तमिल होती है स्कूज नमबर 3 दा इन्यूर्स केम एंट एक्जिस्टेंस डेश यह अगो इन्यूर्स जो है वो कितने साल कबल वजूद में आई थी आप्शन नंबर 15 comes out £15,00809,809 एन्यूंबर 150,000,000,000 ठैब यह अप्शन नंबर 50,000,000,000 श तौ एसका सही जवाब है अप्शन नंबर B 15,000,000 सही एक्जिस्टेंस केम एक्सितनों और 15,000,000,000 धो से QOs No. 4 C 15 00 A Kelly 6 संट इसका सही जवाब है अप्शन नबर सी संट जो है यह अर्थ के बिलकुल नजदीक है सिक्यूज नबर फाइव देर आर डेश प्लैनेट्स इन आवर सोलर सिस्टम हमारे सोलर सिस्टम में कुल कितने प्लैनेट्स है पहले नोते लेकिन अब लोटो जो हो निकाल दीगी है तो अब आठ है तो इसका अप्शन नबर ए जो है आठ सही जवाब है एमसी क्यूज नबर सिक्स दे सेटलाइट अफ अर्थ इस अर्थ का सेटलाइट कौन सा है तो स्टार सन मून मून जो है यह निच्रल सेटलाइट अफ अर्थ है मून जो है यह अर्थ के एदगर चकर ल अप्शन नमबर A, Mercury, आप्शन नमबर B, Jupiter, आप्शन नमबर C, Earth, तो इसका सही जवाब है, आप्शन नमबर A, Mercury, Mercury जो है यह सन के बिलकुन नस्दीक है, जिसे Q नमबर आट, दा तार्ट प्लैनेट अब दी सोलर सिस्टम इस, सोलर सिस्टम की जो तीसरी प्लैनेट है, वो कौ आप्शन नमबर 9, temperature on the surface of the sun is, जो sun का surface है, वहाँ temperature कितना है, आप्शन नमबर A, 6000 degree centigrade, आप्शन नमबर B, 10,000 degree Fahrenheit, आप्शन नमबर C है, बहुत, तो यह 6000 centigrade भी ठीक है, 10,000 Fahrenheit भी ठीक है, कि तो दोने बराबर है, आपस में कन्वाटेबल है, तो इसका सही जवाब है, C, बहुत आप्शन नमबर 10, according to the new research, डेश इस नो मोर कंसेडर इस प्लैनेट, कौन सा प्लैनेट है, जिसको अभी प्लैनेट नहीं माना जाता, लेटिस रिसर्च के मताबिक, आप्शन नमबर A, नेप्चौन, आप्शन नमबर B, सेटरन, आप्शन नमबर C, प्लोटो, तो इसका सही जवाब है, आप्शन नमबर C, प्लोटो, प्लोटो जो है, यह इसको नुकाल दिया गिया है, सेक्यूज नमबर 11, the solar system came into existence about, solar system जो है, यह कब मारेज़ व्यूद में आया, आप्शन नमबर A, 4.5 million year ago, आप्शन नमबर B, 4.5 billion year ago, and आप्शन नमबर C, 90S का सही जवाब है, B 4.5 billion years ago, आप्शन नमबर 12, which one of the following planet takes more time, almost 164.75 years to revolve around the sun, तो आप्शन नमबर A है, निप्चोन, आप्शन नमबर B है, मरकरी, and आप्शन नमबर C है, यूरिनस, तो इसका सही जवाब है, निप्चोन, निप्चोन बहुत ज़्या टायम लेता है, आप्शन निप्चोन बहु सिक्यूज नमबर 13, which one of the following planet take less time, almost 88 days, to revolve around the sun, इनमे से कौन सा प्लैनेट है, जो बहुत कम टायम लेता है, यानि 88 दिन लेता है, तो इसका आप्शन नमबर A है, निप्चोन, आप्शन नमबर B है, मरकरी, and आप्शन नमबर C है, यूरिनस, इसका सही जवाब है, मरकरी, इस्टेंस अप्धी अर्थ प्रम दी सन, अर्थ और सन के दर्मियान जो इस्टेंस है, वो कौन सा है, आप्शन नमबर A, आप्शन नमबर B, आप्शन नमबर C, तो इसका सही जवाब है, आप्शन नमबर A, 149597890 किलो मिटर, एमसी क्यूज नमबर 15, डामेटर अप्धी अ 247 किलो मिटर, इसका सही अंसर है, आप्शन नमबर A, 40, 0, 41, 47 किलो मीटर, ये वो कितना है, आप्शन नमबर A, 12,745, आप्शन नमबर B, 12,746, और आप्शन नमबर C, 12,747, इसका सही जवाब है, अप्शन नमबर A, नबर बी ट्वेल ताउजन्ट सेवन हांड़ेट फॉर्टी सिक्स एमसे क्यूज नबर सेवंटीन रोटेशन अप दी अर्थ क्रियेट हो अर्थ जब रोटेट करता है तो इससी क्या बनता है अप्शन नबर ई सीजन्ज ए सबस्दे़ असका सही जवाब है ऑप्शन निबर सीजन्ट इसका सही जबड़ से MICHAEL सीजन्ट its Excess आर्द जो है वह कितने अंगल पे-क्लाइन करता है अपने एकसिस के इर्द गिर्दों तो इसका नमबर में है टू-तर्टी-फ्थैव डिग्री when moon comes in sun in earth दिन इटसकाल्ड जब moon जो है ये sun और अर्थ के दर्मियान आ जाये तो इसको किया कहते हैstoppable option number a है solar eclipse option number b है lunar eclipse option 2 c है total eclipse तो इसका सही जवाब है solar eclipse जब moon sun और earth के दरमियान आ जाये तो इसको solar eclipse कह综ते है इंसी qasm number 22 when earth comes in sun and moon दिन इटसकाल्ड जब Earth Sunा और Moon के दर में आना ज़ाए तो इसको क्या का जाता है option number A solar eclipse option number B लूनर एकलिप passion आपशन नम्बर C total eclipse तो इसका सही जवाब है option number B Looner eclipse secure number 23 huge mass of land surrounded by ocean from at least three side is called जमीन का ऐसा हिसा جो तीन अर्फ्शाब से समंंदर से गिरा हुआ हो सको क्या क्या कहा जाता है option number a island option number b continent option number c peninsula इसका सही जवाब है option number b continent इसका सही जवाब है continent mcqs number 24 there are dash continents in the world world में कितने continents बरे आजम हैं तो इसका सही जवाब है option number c 7 mcqs number 25 the biggest continent of the world is dunya का सबसे बड़ा continent कौन सा है इसका सही जवाब है Asia mcqs number 26 the smallest continent of the world is dunya का सबसे चोटा continent जो है वो कौन सा है इसका सही जवाब है option number c mcqs number 26 मस्ट इवलप continent of the world is दुनिया का सबसे तरकी आपता बरे आजम continent कौन सा है ये यूरप है option number C इसका सही जवाब है huge body of saline water is called option number A C option number B dame option number C ocean तो इसका सही जवाब है option number C ocean excuse number 29 there are dash oceans in the world दुनिया में कुल कितने oceans है A2, B3, C5 इसका सही जवाब है 5 MCQs number 30 dash is the biggest ocean of the world कौन सा ocean जो है वो दुनिया का सबसे बड़ा ocean है option number A Pacific, option number B Arctic option number C Indian इसका सही जवाब है option number A Pacific excuse number 31 dash is the smallest ocean of the world कौन सा जो है वो सबसे चोटा ocean है दुनिया में A Pacific B Arctic, C Indian तो इसका सही जवाब है option number B Arctic आर्क्टेक एमसी क्यूज नमबर 31 के बाद जितनी भी एमसी क्यूज है वो आने वाले लेक्चर में हम कर लेंगे